ओम नमो भगवते वासु देवाई अपने भक्त जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे पालन करता भगवान विश्णू जो इस स्रिष्टी के पालन करता है अपने भक्तों की सदा पुकार सुनते हैं सदैव उनके सारे विगड़े काम बनाते हैं और संकट के एक शण में जब भी कोई भक्त भक्त परायन विश्णू भगवान को पुकारता है तो एक शण मात्र का विलंब किये बिना भी दोडे चल कर आते हैं और अपने भक्त को संकट से उबारते हैं तो आए भक्त जनों गज और ग्राह के स्पावन कथा को सुनते हैं जिसमें आप देखेंगे एक ऐसे भक्त ने एक बार पुकारा और भगवान दोडे चले आए करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विष्णू का गुणगान जब भक्तों पे संकट आया दोर किये भगवान करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विष्णू का गुणगान एक गज राज था सुन्दर वो रहता परवत उपर प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर प्रेम करते थे उससे सभी जंगल के जानवर जुंड के बीच में चलता मस्ती में जूमता रहता विष्णू का परमभत वो सदा नारायन कहता विष्णू का परमभत वो सदा नारायन कहता जंगल के सारे जीवों का करता था सम्मान करू मैं विष्णू का गुणगान करू मैं विश्णू का गुणगान वो भोला भाला गजराज भगवान विश्णू का परम भग्त था दिन में खेलता खाता मस्त रहता और सुबह शाम आठो याम भगवान विश्णू को याद करता रहता था वो अपने पिता के समान मानता था एक दिन वो भोला भाला गजराज अपने दोस्तों के साथ एक सुन्दर से सरोवर की नस्दीक जा पहुँचा और सभी साथियों के साथ उस सरोवर में उतर कर पानी पानी खेलने लगा वो सब अपनी सूंड में पानी भरते और एक दूसरे पर फैंक कर बड़े मजे से खेल रहे थे जुंड के सारे हाथी एक दूजे के साथी खेल रहे पानी पानी शाम थी बड़ी सुहानी सुंड में पानी लेके एक दूजे पे फैंके ग्राह ने गज के पाउं को घसीता मुह में लेके गज का पाउं जब ग्राह ने पकड़ा हुए सभी परिशान करू मैं विश्णों का गुणगान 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 एक बड़ा ही सुन्दर गंधर्व जो देवल रुशी के शाप से तालाब में मगरमच बन गया था वो मगरमच गजराज का पैर पकड़ लेता है और पैर पकड़ कर गहरे पानी में खैचने लगता है जिसे देखकर हाथियों का जुणड परिशान हो जाता है मगर चुकी पानी बहुत गहरा होता है इस वज़ा से चाह कर भी कोई ग्राह की मदद नहीं कर पाता है ग्राह और गज के बीच घमासान लडाई होती है मगर ग्राह गज का पैर छोड़ने का नाम नहीं ले रहा होता है वो बल पुर्वक गज को पानी के अंदर खीशता है और गज का आत्म विश्वास और बल धीरे धीरे जब चबाब देने लगता है तो वो हरी को पुकारता है ग्राह ने जोर लगाया पाव में दात गड़ाया हाथी के बहते लहू को वो पी कर प्यास बुझाया ग्राह और गज के बीच में युद्ध हुआ बड़ा भयंकर पी के गज राज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर श्री हरी को तब गज ने पुकारा संकट में थे प्राण करू मैं विश्णों का गुणगान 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 ग्राह और गज के बीच बहुत ही भीशन लडाई होती है ये लडाई छै महीनों तक चलती है ग्राह दिनों दिन गज का खून पीकर ताकतवर होता जाता है और खून बहने से गजराज कमजोर होता जाता है अंत में गजराज को जब ऐसा महसूस होने लगा कि वो इस युद्ध को नहीं जीत पाएगा और वो मारा ही जाएगा तो वो भत वतसल भगवान विश्नु को करुणा भाव से पुकारता है और आगे क्या होता है प्राण संकट में पाकर गज ने विश्नु को पुकारा विश्नु जी दोडे आए चक्र से ग्राह को मारा ग्राह गंधर्व बन गया हरी की शरण में आया हरी को पिछले जनम की वो सारी बात बताया हरी को पिछले जनम की वो सारी बात बताया दोनों को वे कुंठ मिले विश्णू ने दिया वर्दान करू मैं विश्णू का गुणगान करू मैं विश्णू का गुणगान भक्त वच्छल भगवान भग्त के मन की बात जानते हैं और भला भक्त जब संकट में हो और भगवान को खुकारे तो भगवान कैसे नहीं आते और इस कथा के लेखक पंडित संजेतिवारी कहते हैं कि अपने भक्त जणों के संकट शण में दूर करे ओम जै जगदीश हरी ओम जै जगदीश हरी ओम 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 ओम नमो भगवतिवासु देवाई ओम नमो भगवत देवासु देवाई ओम नमो भगवत देवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 ओमनमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवति वासु देवाई ओमनमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन भज्मन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवति वासु देवाई ओमनमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन नारायन भज्मन नारायन नारायन ओमनमो भगवति वासु देवाई ओमनमो भगवति वासु देवाई ओमनमो भगवति वासु देवाई ओमनमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 बज्मन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवतेवासु देवाई ओम नमो भगवतेवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवत देवासु देवाई ओम नमो भगवत देवासु देवाई ओम नमो भगवत देवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओमनमो भगवत देवासु देवाई ओमनमो भगवत देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवतिवासु देवाई ओम नमो भगवतिवासु देवाई ओम नमो भगवतिवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन ओम नमो भगवतिवासु देवाई ओम नमो भगवतिवासु देवाई ओम नमो भगवतिवासु देवाई ओम नमो भगवतिवासु देवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन बजमन नारायन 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 बज्मन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवत देवा सुदेवा ओमनमो भगवत देवा सुदेवाई श्रीमन नारायन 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 बज्मन नारायन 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 बज्मन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवत देवा सुदेवाई ओमनमो भगवत देवा सुदेवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवत देवा सुदेवाई ओमनमो भगवत देवा सुदेवाई श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 ओम नमो भगवते वासु देवाई श्रीमन नारायन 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 ओम नारायन ओम नमो भगवते वासु देवाई श्रीमन नारायन नारायन भज्मन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवति वासु देवाई ओमनमो भगवति वासु देवाई श्रीमन नारायन नारायन भज्मन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवति वासु देवार ओमनमो भगवति वासु देवार श्रीमन नारायन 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 श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन नारायन ओमनमो भगवति वासु देवार ओमनमो भगवति वासु देवार ओमनमो भगवति वासु देवार ओमनमो भगवति वासु देवार श्रीमन नारायन नारायन श्रीमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 भजमन नारायन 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 श्रीमन नारायन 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 अब सौप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हातों में मेरा निश्य बस एक यही एक बार तुम्हें पा जाओं मैं अर बन कर दू दुनिया भर का सब प्यार तुम्हारे हातों में सब सौप दिया इस जीव में सब मार तुम्हारे हातों में यदि मानुष का मुझे जनम मिले तेरे चरणों का दास बनू तेरे चरणों का दास बनू इस पूजक की एक एक रग का भरतार तुम्हारे हातों में सब सौप दिया इस जीव में सब मार तुम्हारे हातों में मार तुम्हारे हातों में जब संसार का कैदी बनो निश्काम भाव से करम करो निश्काम भाव से करम करो फिर अंत समय में प्राण तजू निराकार तुम्हारे हातों में सब सौप दिया इस जीव में सब मार तुम्हारे हातों में मुझ में तुझ में बस भेद यही मैं नर हूँ तुम नारा यण हो मैं नर हूँ तुम नारा यण हो मैं हूँ संसार के हाथों में संसार तुम्हारे हातों में सब सौप दिया इस जीव में कर सब मार तुम्हारे हातों में नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा दर्शन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा नाम है तेरा तारण हारा कब तेरा दर्शन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा तुमने तारे लाखों ब्राणी ये संतों के वाणी है तेरी छभी पर मेरे बगवन ये दुनिया दीवानी है ये दुनिया दीवानी है ये दुनिया दीवानी है भाव से तेरे पूजा रचाऊं जीवन में मंगल होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा सुर्णर मोनीवर जिनके चरण में निश्दिन शीष जुकाते हैं जो गाते हैं रभु की महीमा वो सब कुछ पा जाते हैं अपने कश्ट मिटाने को तेरे चरणों में बंदन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा मन की मुरादे लेकर स्वामी तेरे चरण में आते हैं हम है बालक तेरी चरण में तेरे ही गुण गाते हैं भव से पार उतरने को तेरे गीतों का संगम होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा ऐसी दया कर देना दाता निश्छल गुजरे ये जीवन रंग लगे नहीं कपट जोट का ठोपावन मेरा तनमन सेवा में तेरे ओ मेरे स्वामी भक्ति भाव अरपन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा सत कर्मों को करते रहे हम सच की राह दिखा देना विचलित यदी मन हो जाए तो पाप से हमें बचा लेना अंतु समय जब आये तो प्रभु दाव मुक्त दरपन होगा जिसकी प्रतिमा इतनी सुन्दर वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा वो कितना सुन्दर होगा बना पावदे बने साथ बोल हरी बोल हरी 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 बोल केशव मादव हरी हरी बोल केशव माधव हरी हरी बोल बोल हरी बोल हरी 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 बोल मुकुंद माधव हरी हरी बो मुकुंद माधब हरी हरी बो नाम हरी का ऐ शुबकारी नाम का पीले अमरित घो केशब माधब हरी हरी बो मुकुंद माधब हरी हरी बो केशब माधब हरी हरी ओ केशब माधब हरी हरी ओ दड़ पवड़ दड़ दड़ सूर और तुलसी नाम ने तारे सूर और तुलसी नाम ने तारे केशब माधब हरी हरी ओ केशब माधब हरी हरी ओ केशब माधब हरी हरी ओ केशब माधब हरी ओ नाम का चंदन तिलक लगाले द्वार तु अपने मन के खोन केशब मादव अरी हरी बो मुकुंद मादव अरी हरी बो केशब मादव अरी हरी बो केशब मादव अरी हरी बो मुकुंद मादव अरी हरी बो मुकुंदु हाधम हरी हरी हुआ हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या अम्रित है हरी नाम जगत में इसे छोड़ विशे विश पीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना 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 क्या काल सदा अपने रस डोले ना जाने कब सिर चड़ बोले काल सदा अपने रस डोले ना जाने कब सिर चड़ बोले ना जाने कब सिर चड़ बोले हरी का नाम जापो निश दिन तुम हरी का नाम जापो निश दिन इसमें अब बरस नहीं ना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या हरी नाम नहीं तो जी ना क्या तीरत है हरी नाम हमारा फिर क्यों फिरता मारा मारा अंत समय हरी नाम नावे तो काशी और मदीना क्या हरी नाम नहीं तो जी ना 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 क्या हरी घड्याओ ना क्या थाा झाल को मादy तो जी ना क्या हरे ना हर तो क्या ड् can च्जा आभूशन से अंग सजावे रसना पर हरी नाम नायावे देह पड़ी रह जाए यही पे फिर कुंडल और नगीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना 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 क्या ओम नमो भगवते वासुर देवाय प्रिय भक्त जनू अपने भक्त जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जै जगदीश हरे पालन करता भगवान विश्णू जो इस स्रिष्टि के पालन करता है अपने भक्तों की सदा कापकापुकार सुनते हैं सदयव उनके सारे विगड़े काम बनाते है और संकट के एक शन में जब भी कोई भक्त भग्त परायन विश्णु भगवान को पुकारता है तो एक शन मात्र का विलंब कि ये बिना भी दोड़े चल कर आते हैं और अपने भक्त को संकट से उबार तो आएए भक्त जनों गज और ग्रहा की इस पावन कथा को सुनते हैं जिसमें आप देखेंगे कि कैसे भक्त ने एक बार बुकारा और भगवान दोड़े चले आए करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान जब भक्तों पे संकट आया दूर किये भगवान करू मैं विष्णों का गुणगान एक गज राज था सुन्दर वो रहता परवत उपर प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर जुंड के बीच में चलता मस्ति में जूमता रहता विष्णों का परमभक्त वो सदाना रायन कहता जंगल के सारे जीवों का करता था समान करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान करू मैं विष्णों का गुणगान वो भोला भाला गजराज भगवान विष्णों का परमभक्त था दिन में खेलता खाता मस्त रहता और सुभा शाम आठो याम भगवान को याद करता रहता था भगवान विष्णों को वो अपने पिता के समान मानता था एक दिन वो भोला भाला गजराज अपने दोस्तों के साथ एक सुन्दर से सरोवर के नस्दीक जा पहुचा और सभी साथियों के साथ उस सरोवर में उतर कर पानी पानी खेलने लगा वो सब अपनी सूंड में पानी भरते और एक दूसरे पर फेंग कर बड़े ही मजे से खेल रहे थे जुंड के सारे हाथी एक दूजे के साथी खेल रहे पानी पानी शाम थी बड़े सुहानी सुंड में पानी लेके एक दूजे पे फेके ग्राह ने गज के पाव को घसीटा मुह में लेके गज का पाव जब ग्राह ने पकड़ा फूए सभी परिशान करू मैं विश्णों का गुलगान करू मैं विश्णों का गुलगान करू मैं विश्णों का गुलगान एक बड़ा ही सुंदर गंधर्व जो देवल रिशी के श्राब से तालाब में मगरमच बन गया था वो मगरमच गजराज का पैर पकड़ लेता है और पैर पकड़ कर गहरे पानी में खीचने लगता है जिसे देखकर हाथियों का जुन्ड परिशान हो जाता है मगर चुकि पानी बहुत गहरा होता है इस वजह से चाहकर भी कोई गज की मदद नहीं कर पाता है ग्राह और गज के बीच घमासान लडाई होती है मगर ग्राह गज का पैर छोड़ने का नाम नहीं लेता वो बल पूर्वक गज को पानी के अंदर खीचता है और गज का आत्म विश्वास और बल धीरे धीरे जब जब जवाब देने लगता है तो वो हरी को पुकारता है और क्या कहता है ग्राह ने जोर लगाया पाउ में दात गड़ाया हाथी के बहते लहू को वो पी कर प्यास बुझाया ग्राह और गज के बीच में युद्ध हुआ बड़ा भयंकर पी के गज राज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर श्री हरी को तब गज ने पुकारा श्री हरी को तब गज ने पुकारा संकट में थे प्रान करू मैं विष्णों का गुलगान करू मैं विष्णों का गुलगान करू मैं विष्णों का गुलगान प्रिय भक्तों ग्राह और गज के बीच बहुत ही भीषन लडाई होती है और ये लडाई छे महीने तक चलती है ग्राह दिनों दिन गज का खून पीकर ताकतवर होता जाता है और खून बहने से गज राज कमजोर होता जाता है अन्त में गज राज को जब ऐसा महसूस होने लगा कि वो इस युद्ध को नहीं जीत पाएगा और वो मारा ही जाएगा तो वो भक्त वतसल भगवान विश्णों को करूना भाव से पुकारता है और क्या कहता है आए सुनते है प्राण संकट में पाकल गज ने विश्णों को पुकारा विश्णों जी दोडे आए चक्र से ग्राह को मारा ग्राह गंधर्व बन गया हरी की शरण में आया हरी को पिछले जनम की वो सारी बात बताया हरी को पिछले जनम की वो सारी बात बताया दोनों को वे कुंठ मिले विश्णों ने दिया बरदान करू मैं विश्णों का गुलगान करू मैं विश्णों का गुलगान प्रिय भक्त जनों भक्त वत्सल भगवान भक्त के मन की बात जानते हैं और भला भक्त जब संकट में हो और भगवान को पुकारे तो भगवान कैसे नहीं आते और इस कथा के लेखक पंडित संजय तेवारी जी कहते हैं अपने भक्त जनों के संकट क्षण में दूर करें ओम जै जगदीश हरें ओम जै जगदीश हरें अपने जगदीश हरें हरी नाम की माला जपले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं अंतर घट मन को मथले पल की खबर नहीं हरी नाम की माला जपले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं नाम बिना ये तेरा जीवन अधोरा है जीवन अधोरा है जीवन अधोरा है घाटा सत संग बिना होता नहीं पूरा है नाम बिना ये तेरा जीवन अधोरा है घाटा सत संग बिना होता नहीं पूरा है तेरी बीती उमरिया सारी पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं रिष्टेदार सारे यहां मतलब के यार है मतलब के यार है क्यों मू लगाना ये तो जूटा सनसार है रिष्टेदार सारे यहां मतलब के यार है क्यों मू लगाना ये तो जूटा सनसार है प्रभु नाम से प्रीत लगा ले पल की खबर नहीं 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 पर उपकार करे जो सच्चा इनसान है नाम पिया ला जिसने पिया वो महान है पर उपकार करे जो सच्चा इनसान है नाम पिया ला जिसने पिया वो महान है उसकी सत गुरु कर रखवाली पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं कितना प्यारा तनिये तेरा प्रभु ने बनाया है प्रभु ने बनाया है माया धन सुख में तुने नाम को भुलाया है कितना प्यारा तनिये तेरा प्रभु ने बनाया है माया धन सुख में तुने नाम को भुलाया है गुरु शरण अभूल सुधारी पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं कर्म कांड सारे बिना नाम के विकार है सेवा व्रत सुमिरन प्रभु मिलन की द्वार है कर्म कांड सारे बिना नाम के विकार है सेवा व्रत सुमिरन प्रभु मिलन की द्वार है हरी नाम को तू अपना ले पल की खबर नहीं हरी नाम की माला जप ले पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं पल की खबर नहीं लक्ष्मिपथी दै लक्ष्मिपथी स्रिष्टी के पालन करता करुणा मैं क्रिपानि धान की जै विष्णू भगवान की श्रिष्टी के पालन करता करुणा मैं क्रिपानि धान की जै विष्णू भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदिश हरे प्रिथ्वी की रक्षा के लिए प्रभुनेवा राह अवतार लिया अतिबल शाली हिरन्याक्ष का पल भर में संहार किया प्रिथ्वी की रक्षा के लिए प्रभुनेवा राह अवतार लिया अतिबल शाली हिरन्याक्ष का पल भर में संहार किया होज के प्रिथवी को जब लाए देव अंबर से फूल बरसाए जीवन सफल हो जाए ऐसी महिमा है गुणकान की जै विष्णू भगवान की जै विष्णू भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे जब बढ़ात्या चार कंस का कृष्णू रूप में प्रभु आए कंस कुमार के कृष्ण जी सबको प्रेम की भाशा सिखलाए जब बढ़ात्या चार कंस का कृष्ण रूप में प्रभु आए कंस कुमार के कृष्ण जी सबको प्रेम की भाशा सिखलाए काल ने महाभारत करवाया कृष्ण ने धर्म ध्वजा लहराया जानते हैं सब लोग ये बाते सारी वेद पुरान की जै विष्णु भगवान की जै विष्णु भगवान की सबके संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे जब के संपट दूर करे ओंजे जगदीश हरे धर्ती का संताप मिटाने रामजी का अवतार लिए राक्षस राज रावण को मार के संतों का उद्धार के धर्ती का संताप मिटाने रामजी का अवतार लिए राक्षस राज रावण को मार के संतों का उद्धार के राम प्रभु मर्यादा सिखलाए सब के दिल में राम समाए बचन निभाने को श्री राम जी बाजी लगाए जान की बचन निभाने को श्री राम जी बाजी लगाए जान की सब के संकट दूर करे ओम जै जगदीश हरे बचन नरसिंग रूप की ये धारण प्रभु भक्त की जान बचाने को भक्तों के प्रतिपालक है प्रभु दिखा दिये ये जमाने को बचन नरसिंग रूप की ये धारण प्रभु भक्त की जान बचाने को भक्तों के प्रतिपालक है प्रभु दिखा दिये ये जमाने को बात निराली मेरे प्रभु के आनवान और शान की जै विष्णू भगवान की सबके संकत दूर करे ओम जै जगदीश हरे सबके संकत दूर करे ओम जै जगदीश हरे ओम नमो भगवते वासु देवाए भक्त जनों जब जब भक्तों पर भीड पड़ी है तब तब श्रीहरी विष्णू जी ने अलग अलग रूपों में अवतार धारन कर भक्तों को पापों संतापों से मुक्त किया है उनके प्रमुख अवतार हैं भक्तों मज्य अवतार, वरा अवतार, पूर्म अवतार, नर्सिंग अवतार, परशुराम अवतार, वामन अवतार, राम अवतार, वक्रिश्न अवतार परन्तु आज मैं आपको उनके मोहिनी अवतारों की दो प्रमुक संगीत मैं कथाएं सुनाने जा रहा हम जिससे आपको ग्यात होगा कि क्यों और कैसे श्री हरी विश्नु जी ने मोहिनी अवतार धारण किये और कैसे देवों का रक्षन किया तो एक बार बड़ी श्रद्धा के साथ प्रेम से बोलिए बोलिए श्री हरी विश्नु नारायन भगवान के ओम नमो भगवती वासु दीवाई नमो राव कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा मोहिनी के रूप ने तो भगतों को अपने तारा कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा पहली कथा सागर मन्थन की है भगतों देव और दानव मिलकर सागर मन्थन कर रही है मन्थन से चोधै रतनों के साथ साथ वैद धन्मंत्री अम्रित कलश भी लेकर निकली जिसे पाने को देव और दानव आपस में भिड़ गएते भकतों दानव अधिक बल्चाली थे सो अम्रित कलश लेकर भाग निकले सभी देवी देवता श्री हरी नारायन की शरण में आये और अम्रित तलश वापस लाने की गुहार करने लगे भला अपने भकतों की पुकार देवा नारायन कैसे न सुनते उन्होंने मन ही मन एक युट्टी सोची हेशिरी हरी नारायन विपदा हरो हमारी अम्रित को लादो वापस हम है शरण तुम्हारी हमको तो आपका ही हे हरी तो है साहारा कैसे श्री हरी ने मोहिनी का रूप धारा भगवान श्री हरी नारायन ने मोहिनी का स्वरूप धारन किया भकतों और पहुँच गए असुरों के सन्मुट उनके अतुलित सौंदर्य को देखकर सभी असुर कामातुर होकर उससे विवा करने हे तुम्हालाई थो उठे मोहिनी रूपी श्री हरी ने कहा जो उनकी ताल से ताल मिलाकर नित्य करेगा वो उसी के संग विवा करेंगी सारे असुर अमरित कलश को भूल उनकी ताल में ताल मिलाकर नित्य में मगन होगे भकतों और इसी में अवसर देखकर मोहिनी रूपी श्री हरी विश्णू ने अम्रित कलश उठाया और अंतरध्यान हो गए तथा देवों के सन्नुख प्रकट होकर उन्हें अम्रित पान करा उन्हें अमरत्तो प्रधान किया ओम्नमो भग्वति वासु देवाई रमः मोहिनी बने नरायन असुरों को था नचाया अम्रित कलश उठाया देवों को था पिलाया मोहिनी के रूप ने ही सभी देवों को था तारा कैसे शिरी हरी ने मोहिनी का रूप धारा मोहिनी अवतार की दूजी पावन कथा भगवान शिव से सम्मन दित्ते बक्तो दैत्य भस्मा सुर ने भगवान शिव का कठोर तप किया और जब भगवान शिव उसे वर्दान देने आए तो पहले तो उसने अमरत्त्त का वर्दान मांगा जब भगवान शिव ने इसे नीती सुरूप न बताया तब उसने वर्दान मांगा भे भोले नार मैं जिसके सिर पर हाथ धरूँ वो तत्काल भस्म हो जाए भोले शंकर तो भोले हैं बक्तों तत्काल प्रभाव से तथास तु कह दिया जैसे ही ततास तो कहा तो वो असुर अपने वर्दान को प्रमानित करने है तू भगवान शिव के सिर पर ही हाथ धरने के लिए उनके पीछे पीछे भागा भगवान भोले शंकर आगे आगे भाग रहे हैं और असुर पीछे पीछे भगवान भुले नात भाग कर श्री हरी की शरण में आये और अपने प्राणों की रक्षा की गोहार करने लगे भसमा असुर से बच के विश्नू शरण में आये भसमा असुर से बच के विश्नू शरण में आये भोले शिव को तो बचाने मोहिनी का रूप धाये भोले शिव को तो बचाने मोहिनी का रूप धाये गए भसमा सुर के सन्मुक शिव का बने साहारा कैसे शिरी हरी ने मोहिनी का रूप धाया भसमा सुर मोहिनी का अतुलित सौंदर्य देखकर ध्रमित हो गया भक्तों और उससे विवार करने हे दू आतुर हो गया मोहिनी रूपी शिरी हरी ने कहा कि यदी वो उसकी ताल में ताल मिलाकर निट्टि कर सकता है तभी वो उससे विवार करेंगी असुर तत्काल तयार हो गया फिर क्या था जैसे जैसे मोहिनी नाच्ती असुर उसका अनुसरन करता रहता नाचते नाचते मोहिनी ने अपना हाथ अपने ही सर पर रखा भक्तों असुर ने भी उनका अनुसनन करते हुए वैसा ही किया और भगवान शिव के अवतार के अनुसार अपने सिर पर हाथ देई वो तदकाल प्रभाव से भस्म हो गया और इस तरहे भगवान श्रीहरी के मोहिनी स्वरूप ने भगवान शिव शंकर के प्राणों की रक्षा करी भगवान भोले शंकर ने श्रीहरी नारायन के चरणों में नत्मस्तक को उनकी जैजेकार करी तो आप भी भक्तों भगवान श्रीहरी नारायन की जैजे कार कीजी बोलिये भगवान श्रीहरी विश्नु नारायन की जै ओनमो भगवतिवासु देवाई रमाः मोहिनी का रूप धर के पापी असुर संगारा मोहिनी का रूप धर के पापी असुर संगारा शिब जी के प्राण राखे उनका बने सहारा शीब जी के प्राण राखे उनका बने सहारा चंदन तिलक ने भगतों श्री हरी का नाम उचारा कैसे श्री हरी ने मुहिनी का रूप धारा